Loksabha चुनाव से पहले Rahul Gandhi एक्सपोज हो गए हैं। वहीं गांधी वाड्रा परिवार के स्वामी भक्ति में लीन Congress के नेता Rahul Gandhi के दम पर सत्ता में वापसी के सपने देख रहे हैं कि उनके युवराज उन्हें सत्ता के शीर्ष तक पहुंचा देंगे। लेकिन Congress के ही कई नेता Rahul Gandhi और Congress के नेतृत्व को एक्सपोज करने में लगे हुए हैं। Congress के बड़े नेता भी समझ गए हैं कि Rahul Gandhi के चक्कर में उनका सियासी भविष्य खतरे में है। ऐसे में अब Congress के बड़े नेता भी Modi Modi करने लगे हैं। वहीं PM Modi के खिलाफ बने विपक्षी इंडी गठबंधन भी टूट कर बिखर गया है। Rahul Gandhi Congress और इंडी गठबंधन को जोड़कर नहीं रख पा रहे हैं। ऐसे में वो Bharat Jodo Nyay Yatra कैसे निकाल सकते हैं, ये समझ से परे है। Rahul को पहले Congress और विपक्ष जोड़ो यात्रा निकालनी चाहिए, क्योंकि Rahul की बात ना तो Congress के नेता सुन रहे हैं और ना ही विपक्षी नेता। ऐसे में देश के लोग उनकी बात क्या ही सुनेंगे। अब ममता बनर्जी ने Congress को झटका देकर बंगाल में अपने उम्मीदवारों की घोषणा कर दी है। वहीं दूसरी तरफ Aam Admi Party के मुखिया Arvind Kejriwal भी बुरे फंस गए हैं। एक तरफ तो Kejriwal के खिलाफ ईडी ने शिकंजा कस दिया है, तो वहीं Loksabha चुनाव को लेकर भी Kejriwal बेचैन है कि PM Modi के सामने वो कैसे टिकेंगे। इन सभी खबरों के बारे में बताएंगे आपको डिटेल में, तो बने रहिए वीडियो में अंत तक और देखिए हमारी ये खास रिपोर्ट। Congress के युवराज Rahul Gandhi पूरी तरह से एक्सपोज हो गए हैं। Rahul Gandhi के करीबी Jairam Ramesh और Supriya Shrinet दिन भर सोशल मीडिया से लेकर टीवी चैनलों पर Rahul Gandhi की छवि चमकाने में लगे रहते हैं, लेकिन Congress के नेता ही Rahul Gandhi की लुटिया डुबोने में लगे हुए हैं। Loksabha चुनाव से पहले Congress में भगदड़ मच गई है। Congress के नेता इस्तीफा देकर भाग रहे हैं। Rahul Gandhi यात्रा निकालकर Congress की जीत के दावे कर रहे हैं, लेकिन हकीकत में Congress की क्या स्थिति है, इसका खुलासा हर दिन हो रहा है। और इस बार भी Congress के कई नेताओं ने इस्तीफा देकर Rahul Gandhi को बेनकाब कर दिया है। दरअसल Loksabha चुनाव से पहले Rahul Gandhi Congress के नेताओं को पार्टी में रोक कर रखने में कामयाब नहीं हो रहे हैं। Congress के नेता Rahul Gandhi को टाटा बाय बाय बोलकर PM Modi के शरण में जा रहे हैं। Loksabha चुनाव से पहले हर राज्य में Congress अंदरूनी कलह से जूझ रही है। अब राजस्थान Congress में भगदड़ मची हुई है। राजस्थान Congress के 30 बड़े नेता BJP में शामिल हो गए हैं। लालचंद कटारिया के साथ गहलोत के करीबी राजेंद्र यादव, पूर्व सांसद खिलाड़ी लाल बैरवा, रिपछाल मिर्धा और विजयपाल मिर्धा BJP में शामिल हो गए हैं। जयपुर में BJP मुख्यालय में आयोजित एक कार्यक्रम में सीएम भजनलाल शर्मा, BJP के प्रदेश अध्यक्ष सीपी जोशी, केंद्रीय मंत्री भूपेंद्र यादव ने इन नेताओं का पार्टी में स्वागत किया। बता दें कि BJP का दामन थामने वाले लालचंद कटारिया और राजेंद्र यादव अशोक गहलोत के नेतृत्व वाली Congress सरकार में मंत्री रह चुके हैं। वहीं कटारिया यूपीए सरकार में केंद्रीय मंत्री भी रहे हैं। वहीं मध्य प्रदेश में भी Congress को बड़ा झटका लगा है। मध्य प्रदेश के वरिष्ठ नेता और पूर्व केंद्रीय मंत्री सुरेश पचौरी ने अपने सालों के साथी को छोड़कर BJP का दामन थाम लिया है। Loksabha चुनाव से पहले सुरेश पचौरी के BJP में जाने के बाद मध्य प्रदेश की सियासत गर्मा गई है। BJP और Congress ने एक दूसरे पर छींटाकशी तेज कर दी है। Congress नेता दिग्विजय सिंह ने उनके पार्टी छोड़ने पर कहा है कि जिनकी विचारधारा कांग्रेसी नहीं है वही Congress छोड़ रहे हैं। वहीं BJP का कहना है कि Congress एक डूबता जहाज है।
वहीं Congress में मची भगदड़ को लेकर Acharya Pramod Krishnam ने कहा है कि Congress एक राम विरोधी और सनातन विरोधी पार्टी बनकर रह गई है। यही कारण है कि बड़ी संख्या में नेता पार्टी छोड़कर BJP में शामिल होते जा रहे हैं। Acharya Pramod Krishnam ने कहा है कि Rahul Gandhi की बातों को गंभीरता से लेने की जरूरत नहीं है। दरअसल Rahul Gandhi ने दावा किया था कि कोई गारंटी नहीं है कि PM Modi लगातार तीसरी बार सत्ता में लौटेंगे। वहीं Acharya Pramod Krishnam ने Congress की बर्बादी के लिए Rahul Gandhi को जिम्मेदार ठहराया। उन्होंने कहा कि Congress की बर्बादी के लिए एकमात्र जिम्मेदार व्यक्ति Rahul Gandhi है। जब तक Rahul Gandhi Congress में है तब तक पार्टी को कोई नहीं बचा सकता है।
लोकसभा चुनाव से पहले जहां BJP के लिए लगातार अच्छी खबरें आ रही हैं, तो वहीं Congress को झटके पर झटका लग रहा है। विपक्षी नेता माहौल को भांपते हुए BJP में शामिल होते जा रहे हैं। BJP जहां PM Modi के नेतृत्व में फ्रंट फुट से खेल रही है, तो वहीं Rahul Gandhi के नेतृत्व में विपक्षी कुनबा बिखरता जा रहा है। Rahul की यात्रा के बाद भी Congress के नेता हर दिन BJP में शामिल हो रहे हैं। वहीं अब जम्मू कश्मीर में Omar Abdullah की वजह से BJP की बल्ले बल्ले हो गई है। दर्शकों, आपने खूब सुना होगा कि दो बंदर की लड़ाई में रोटी होशियार ले जाता है। ऐसा ही कुछ हाल इंडी अलायंस के घटक दलों का भी है। वो आए तो थे ये कहते हुए कि हमारा एकमात्र ध्येय ये है कि हम किसी भी तरह से राष्ट्रवादी कर्तव्यपरायण प्रधानमंत्री Modi को सत्ता से हटाना है, जिनके नेतृत्व में देश का डंका विश्व भर में बज रहा है। लेकिन स्वार्थ की नींव पर पड़ा ये गठबंधन देखते ही देखते कब धराशाही हो गया, किसी को पता ही नहीं चला। मैदान में तो इंडी अलायंस के घटक दल एक दूसरे को धूल धरसित करने में लगे ही हुए थे। ये भी कश्मीर घाटी में भी अलायंस के घटक दल एक दूसरे को उनकी राजनीतिक हैसियत दिखाने से चूक नहीं रहे। वो ये बता रहे हैं कि अपने राजनीतिक हैसियत में रहो, ज्यादा ठीक रहेगा। कश्मीर में नेशनल कॉन्फ्रेंस और पीडीपी आमने सामने है, जिसकी वजह से कश्मीर में भाजपा को सीधा फायदा हो सकता है। लोकसभा चुनाव से पहले जम्मू कश्मीर में भी BJP की बढ़त दिख रही है। हाल ही में कश्मीर में हुए प्रधानमंत्री Modi की रैली में जिस तरह से लोग BJP का समर्थन करते दिखे, उससे साफ है कि 370 हटने से घाटी के लोग काफी खुश हैं। वहीं दूसरी तरफ सीटों के बंटवारे को लेकर घाटी में नेशनल कॉन्फ्रेंस और पीपल्स डेमोक्रेटिक पार्टी के बीच टकराव के बाद सियासी हलचल तेज हो गई है। नेशनल कॉन्फ्रेंस के उपाध्यक्ष Omar Abdullah के बयान से आहत पीडीपी अगर चुनावी दंगल में उतरी तो कश्मीर की तीन सीटों पर मुकदमा त्रिकोणीय और बहुकोणीय हो सकता है, जिसका नुकसान विपक्ष को होना तय है। वहीं घाटी में नेशनल कॉन्फ्रेंस और पीडीपी की लड़ाई से फायदा भगवा दल को ही होगा। वहीं अपनी जीत को लेकर काफी आश्वस्त नजर आ रही नैका के पैरों तले जमीन खिसक सकती है, क्योंकि वोट बैंक सिर्फ नेशनल कॉन्फ्रेंस का घटेगा। पीडीपी न सिर्फ दक्षिण कश्मीर में बल्कि राजौरी पुंछ के अलावा सेंट्रल कश्मीर और उत्तरी कश्मीर में भी अच्छा खासा प्रभाव रखती है। तीनों सीटों पर वोट बंटने से इसका लाभ BJP के अलावा उसके समर्थक दल भी उठा सकते हैं। मौजूदा समय में BJP में कश्मीर में अपनी जबरदस्त पकड़ बना चुकी है। हाल ही में हुई प्रधानमंत्री Narendra Modi की रैली इसकी गवाह भी है।
आपको बता दें, बारामूला, कुपवाड़ा और पुलवामा, श्रीनगर, गांदरबल समेत दो संसदीय क्षेत्र कश्मीर में हैं। जम्मू में रियासी, जम्मू और उधमपुर, डोडा, कठुआ संसदीय निर्वाचन क्षेत्र हैं। अनंतनाग, राजौरी संसदीय क्षेत्र कश्मीर और जम्मू में पीर पंजाल पर्वत श्रृंखला के दोनों तरफ फैला है। नेशनल कॉन्फ्रेंस, पीडीपी और Congress के मिलकर पांचों सीटों पर साझा प्रत्याशी उतारने की योजना थी, लेकिन अब घाटी के विपक्षी दल आपस में ही लड़ पड़े हैं। पीडीपी प्रमुख Mehbooba Mufti ने नेशनल कॉन्फ्रेंस पर तीनों लोकसभा सीटों पर एक तरफा चुनाव लड़ने का विकल्प चुनकर people's alliance for Gupkar declaration को कमजोर करने का आरोप लगाया है। ऐसे में अब विपक्ष की इस लड़ाई से BJP घाटी में बड़ा उलटफेर कर सकती है। Aam Admi Party की मुश्किलें बढ़ती चली जा रही हैं। Aam Admi Party के कई नेता जेल जा चुके हैं और अब पार्टी के मुखिया Kejriwal कभी भी जेल जा सकते हैं। Kejriwal को भी मालूम है कि उनके लिए बचना अब मुश्किल हो गया है। यही वजह है कि लोकसभा चुनाव से पहले Kejriwal तिल मिलाए हुए हैं। दर्शकों, देश लोकसभा चुनाव के मुहाने पर खड़ा है। सभी दल अपने अपने स्टार प्रचारकों की लिस्ट जारी करने में लगे हैं, लेकिन देश की कथित सबसे कट्टर ईमानदार पार्टी Aam Admi Party के सामने स्टार प्रचारकों की कंगाली का संकट छा गया है, क्योंकि अपने आप को कट्टर ईमानदार नेता बताने वाले दल के दो बड़े नेता जो अभी तक स्टार प्रचारक रहे हैं पार्टी के, वो भ्रष्टाचार के मुकदमे के कारण जेल की हवा खा रहे हैं। Arvind Kejriwal खुद उस फहरिस्त में कभी भी शामिल हो सकते हैं। Kejriwal के सामने मुसीबत यह है कि उनके जेल जाने के बाद पार्टी लोकसभा चुनाव का प्रचार प्रसार कैसे करेगी। Aam Admi Party जो अपने आप को ईमानदार का बरगद बताती है, कहीं ना कहीं भ्रष्टाचार का कैक्टस साबित हुई कथित तौर से, जिसके बाद Aam Admi Party लोकसभा चुनाव कैसे लड़ेगी ये तो आने वाला समय ही बताएगा। Aam Admi Party के लिए ये लोकसभा चुनाव प्रचार के मामले में सबसे चुनौतीपूर्ण हो गया है। पिछले लोकसभा चुनाव तक पार्टी के पास जिन स्टार प्रचारकों की लंबी फेहरिस्त थी वो इस बार नहीं है। पार्टी के सबसे बड़े चेहरों में शामिल पूर्व उप मुख्यमंत्री मनीष सिसोदिया और राज्यसभा सांसद संजय सिंह जेल में हैं। खुद CM Kejriwal अब गिरफ्तारी का खतरा उन पर मंडरा रहा है। लगातार समन भेजा जा रहा है ईडी की तरफ से और Aam Admi Party में तनाव बढ़ा हुआ है। ऐसे में हालातों में Aam Admi Party फूक फूक कर कदम रख रही है। Aam Admi Party सभी आशंकाओं को देखते हुए आगे बढ़ रही है। हालांकि Aam Admi Party के पास Kejriwal के अलावा भगवंत Mann, संदीप पाठक जैसे नेता मौजूद हैं जो चुनाव में महत्वपूर्ण भूमिका निभा रहे हैं। जमीनी स्थिति की बात की जाए तो आबकारी घोटाले मामले में मनीष सिसोदिया और संजय सिंह के जेल में होने के बाद Kejriwal चुनाव प्रचार में अकेले पड़ गए हैं। ईडी के समन और कोर्ट की टिप्पणी से Kejriwal की मुश्किलें भी बढ़ गई हैं। इससे भी पार्टी के सामने चुनौती है। इधर राघव चड्ढा पहले की तरह सक्रिय नहीं दिख रहे। भगवंत Mann को लेकर Kejriwal दूसरे राज्यों में प्रचार करते रहे हैं। सीएम Mann के लिए पंजाब में सभी सीटों पर चुनाव प्रचार की बड़ी जिम्मेदारी रहेगी।
दे लेकर आम आदमी पार्टी के पास दिल्ली में बचे हैं तो सिर्फ Kejriwal के अलावा आतिशी और सौरभ भारद्वाज जैसे नेता, जो दिल्ली की राजनीति से लेकर राष्ट्रीय मुद्दों तक हर मंच में आगे खड़े दिखाई देते हैं। पार्टी में संदीप पाठक का नाम ऐसा है जो पर्दे के सामने की जगह पर्दे के पीछे ज्यादा काम करते हैं। बहरहाल पिछले चुनावों की बात की जाए तो आम आदमी पार्टी अभी तक दो लोकसभा चुनाव लड़ी है। 2014 और 2019 के बाद अब 2024 तीसरा चुनाव है। 2014 में Kejriwal स्वयं बनारस जाकर प्रधानमंत्री Narendra Modi के सामने चुनाव लड़ रहे थे, मगर हार जाने के बाद उन्होंने 2019 में लोकसभा चुनाव नहीं लड़ा। अगर हम 2014 के लोकसभा चुनावों का जिक्र करें तो अब आम आदमी पार्टी भले ही राष्ट्रीय पार्टी बन गई है, मगर पार्टी के लिए चुनाव प्रचार करने वाले कई नेता पार्टी से बाहर हैं या फिर बाहर कर दिए गए हैं। इसमें बड़े नेताओं में अंतिम बार 2018 में पार्टी छोड़ने वाले नेता थे आशीष खेतान। इससे कुछ समय पहले ही आशुतोष ने आम आदमी पार्टी छोड़ी थी। ये दोनों नेता विषय पर रिसर्च कर बात रखने वालों में से थे। इनकी बात में गंभीरता होती थी और लोग इनकी बात को ध्यान से सुनते भी थे। कुमार विश्वास भी आम आदमी पार्टी से दूरी बना चुके हैं। ऐसे में 2024 में लोकसभा चुनाव में Kejriwal अकेले पड़ गए हैं। वहीं Congress से गठबंधन के बाद दिल्ली में हार देखकर Kejriwal झल्लाए हुए हैं, तभी तो वो उलजलूल बयान दे रहे हैं। अपनी हार देखकर Kejriwal ने महिलाओं से कहा कि इस बार वोट आम आदमी पार्टी को ही करना और अगर आपका पति ज्यादा Modi Modi करे तो उन्हें रात में खाना मत देना। अब Kejriwal के इस बयान से आप ही समझ सकते हैं कि Kejriwal भी जानते हैं कि Modi की लहर नहीं सुनामी चल रही है। यही वजह है कि प्रधानमंत्री Modi के पक्ष माहौल देखकर Kejriwal हताश होकर ऐसे बयान दे रहे हैं।
और भी वीडियोस देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाएँ।